नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. आज हम बात करेंगे आपके वीडियो पे वृश्चिक राशि वालों के लिए सूर्य देव दसम भाव में कर गोचर, क्या लाभ होगा। सूर्य नारायण आपके सत्रह अगस्त को जा रहे हैं, तो एक माह सूर्यदेव का गोचर आपके लिए कितना सुंदर परिणाम लेके आएगा। हम बात कर रहे हैं विशाखा, अनुराधा और ज्येष्ठा में पैदा होने वाले जातकों के लिए जिनकी वृश्चिक राशि बनती है। सूर्यदेव मघा पूर्व फाल्गुनी उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में करेंगे गोचर, त्यागी सेपानी शक्ति लेके चलेंगे। जो कुछ बेवजह चीजें आ रही हैं उसको डिस्कनेक्ट कर देंगे, हटा देंगे, लात मार के भगा देंगे। ये स्थिति आ रही है। सूर्यदेव अपने ही राशि में जा रहे हैं तो 12 माह में कर्मा के क्षेत्र के लिए, कर्म भाव के लिए श्रेष्ठतम समय है। आपको लाभ होगा, नौकरी में नौकरी मिलने की संभावना है, नौकरी मिल रही है अगर आप नौकरी के लिए प्रयासरत हैं। देखिए, नौकरी मिल रही है और नौकरी मिल जाएगी, दोनों में फर्क है, ठीक, दोनों में फर्क है। इसके साथ साथ आपके महादशा अंतर्दशा को देखना होगा, किंतु अगर आपकी महादशा अंतर्दशा सही चल रही है, आप प्रयासरत हैं, नौकरी के लिए काफ़ी परेशान हैं, नौकरी बीच में छूटती छूटती बची थी तो आप छूटेगी नहीं, नौकरी अच्छी चलेगी और नई नौकरी की तलाश में आप आगे बढ़ रहे हैं तो बढ़िएगा। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, पहला काम चैनल को सब्सक्राइब करिए, पहला काम यह है। ये जो मघा नक्षत्र है ना, बहुत शक्तिशाली नक्षत्र है। आप देखें जो महान घोड़े हुए, जैसे चेतक या और भी जो महान घोड़े हुए, वो अपने सवार को ऐसे यूँ ही नहीं बैठ जाने देते थे। बहुत शक्तिशाली सवार होगा तभी चेतक पे बैठ पाएगा, नॉर्मल को पटक देगा उठा के। मघा नक्षत्र की शक्ति भी वैसे ही है। मघा जल्दी किसी को सवार नहीं होने देता, आकाशीय बिजली जैसा ध्वस्त कर देता है। तो यहाँ पे मघा पे जैसे सूर्य नारायण का प्रवेश होगा, अगर आप सावधान नहीं रहेंगे तो गति ज्यादा पकड़ेंगे और गिर जाएँगे। किंतु मघा तो मघा है भाई, राजधानी में बैठ गए कैसे भी उल्टा पुल्टा हल, आप गिरते पड़ते भी सफर अच्छा रहेगा, ठीक है ना। लेकिन सावधानी से बैठेंगे तो पूरा आनंद लेंगे। अब सूर्यदेव मघा में चलेंगे, सूर्यदेव शुक्र के नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी में चलेंगे, उत्तर फाल्गुनी में चलेंगे। तो एक माह इधर जो आपकी नौकरी में परेशानी आ रही थी, पिताजी की सेहत में परेशानी आ रही थी, तो पहली बात तो नौकरी पे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। आपके जो सीनियर अधिकारी आपके पॉइंट आउट करते थे ना, पॉइंट आउट करना बंद कर देंगे। मतलब यहाँ आप काम करने का तरीका आपका बेहतर होगा। तो भाई सत्रह तारीख के बाद आपकी कुंडली में जो परेशानियां थी उसमें लगभग seventy two percent problem sort out हो रही है। लग इकट्ठा बहत्तर प्रतिशत परेशानी समाप्त, अट्ठाईस परसेंट तो पूरी ज़िंदगी लेके चलनी पड़ेगी। इस धराधाम पे पैदा हुए तो hundred percent problem sort out नहीं हो सकती, अट्ठाईस परसेंट लेके ही चलनी पड़ेगी। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम, योगेश्वर भगवान कृष्ण को आप देखिए, साथ ही चलती है मित्र।
अब यहाँ पे प्लस पॉइंट क्या होगा कि मंगल महाराज भी लाभ के घर में जा रहे हैं अट्ठारह तारीख के, तो सोने पे सुहागा। एक वर्ड क्या होता है, सोने पे सुहागा। आपकी कुंडली में बुध महाराज यहीं पे तो बुधादित्य योग बनेगा। अब बुधादित्य योग तो सर पूर्णतः तो नहीं बनेगा, लेकिन योग तो योग है भाई। अब आप हवाई जहाज में चल रहे हो, आप ये अलग बात है कि आपकी कैटेगरी अलग है, ठीक है ना, बिजनेस क्लास में नहीं चल रहे हो, नॉर्मल में चल रहे हो, लेकिन हवाई जहाज में तो चल रहे हो, पहुंचोगे साथ ही, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि जो वीआईपी क्लास में है, बिजनेस क्लास में है, वो आपसे दो घंटा पहले पहुंचेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, पहुंचना साथ ही है। राजधानी में बैठे हो, चाहे पहले डब्बे में चाहे लास्ट डब्बे में, थोड़ा यात्रा आपकी टफ हो सकती है, लेकिन पहुंचना साथ ही है। तो समय श्रेष्ठ जाएगा एक माह के लिए, एक माह के लिए नहीं, मंगल महाराज जा रहे हैं तो आप दो माह के लिए मान के चलिए श्रेष्ठ समय आपका जाने वाला है। लाभ के घर में जाएंगे तो और लाभ करेंगे, अपने स्वग्रही घर में है तो पिता से संबंधों को ठीक करेंगे, नौकरी में जो आ रही है परेशानी उसको ठीक करेंगे। तो मुस्कुराइए। आपकी राशि को मैं निश्चित रूप से चाहता हूँ कि आप लोग मुस्कुराएं, क्योंकि तकलीफें ज़्यादा हैं, कभी तो हंसने का मौका मिलना चाहिए। तो चेक करके रखिए आपकी कुंडली में सूर्य देव कैसे है और महादशा किसकी चल रही है। महादशा जरूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, अवसर सामने आता है, हम अवसर का लाभ नहीं उठा पाते। तो महादशा और अंतरदशा ही बताएगी कि आप इन अवसरों का लाभ उठा पाएंगे कि नहीं। स्टार्ट हो इसके पहले ही ओम घृण सूर्यानमय सूर्य नारायण के मंत्र का जाप करना शुरू करिए। मैं आपको बता रखा हूं कि संडे के दिन नमक छोड़ देना आपके लिए हितकारी कल्याणकारी होगा। नौकरी पेशे में मान सम्मान की प्राप्ति में पिता से संबंधों को बेहतर बनाने के लिए आपको जीवन पर्यंत रविवार के दिन नमक का परित्याग कर देना चाहिए, सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक। आप करके देखें, लाभ होगा। एक अनार लीजिए, उसको बीच से फाड़िए, आधा घंटा सूरज की रोशनी में रखिए, खा लिया करिए संडे संडे। यह उपाय जीवन पर्यंत करिए, क्योंकि आपकी राशि में ना अनवांटेड तकलीफें हैं, नहीं चाहते हुए। कुछ लोग देखिए ना, बच्चे जो बदमाश होते हैं ना, रास्ते चलते हैं, एक पत्थर उठाते हैं, पेड़ पे मार देते हैं। उससे पूछ, भैया आपने पेड़ पे पत्थर क्यों मारा? हम क्यों मारा कोई रीज़न नहीं है, लेकिन मज़ा आया, मूड किया, मार दिया। बस आपका जो जीवन भी ऐसे ही है, जिसका मूड करता है वो कीचड़ उछाल देता है, जिसका मूड करता है वो परेशान कर देता है। तो इसलिए आपको यह उपाय जीवन पर्यंत लेके चलने होंगे। तो यहाँ से कर्मा के क्षेत्र में आपको सफलता मिल रही है, नौकरी के क्षेत्र में सफलता मिल रही है। अगस्त में हमने कहा था कि परिवर्तन का समय है, तो परिवर्तन का जो समय है दरअसल वो यहीं से परिवर्तित हो गया। परिवर्तन का समय यहीं से स्टार्ट हो रहा है, श्रेष्ठ समय है। जैसे मघा में जाएंगे, क्योंकि शक्तिशाली नक्षत्र है तो गति पकड़िएगा, कॉन्फिडेंस लेवल अच्छी बात है, ओवर कॉन्फिडेंस मत होइएगा। सीनियर बास को ललकार दो, अब तो मैं तुम्हें देख लूंगा। त्यागी सिपानी शक्ति तो है, लेकिन सामंजस्य बना के चलिएगा।
हर जगह लड़ने वाला बुद्धिमान नहीं है। अगर आप हर जगह लड़ोगे तो आगे कब बढ़ोगे? इसलिए ओम इग्नोराय नमः। दुनिया में खुश रहने का सबसे बेहतर मंत्र है भाई, इससे अच्छा मंत्र नहीं है, चाहे वो घर में हो, चाहे बाहर हो, चाहे ऑफिस में हो। इग्नोर करना शुरू करो। कितनों से लड़ोगे भाई? राह पे चलते हैं तो बहुत से आ, कुत्ते भौंकते रहते हैं, कितनों के पीछे आप भौंकोगे? बस ये नियमावली जिस दिन आप अपने लाइफ में अप्लाई करना शुरू कर देंगे, चीज़ें दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगी। तो अप्लाई करिएगा। सूर्यदेव की उपासना आराधना करना श्रेष्ठ फल देने वाली है। तो उनकी उपासना आराधना साथ में पिताजी जो भी कुछ कहते हैं ना, पिताजी मतलब पिताजी हैं। हम लोग अपने सीनियर अधिकारी की बास की बात सुन लेते हैं और सर नीचे करके सुनते हैं, हाथ पीछे करके सुनते हैं, क्योंकि सीनियर is always right. हमें पता है ऑलवेज राइट वाइट नहीं है, लेकिन फिर भी सीनियर सीनियर है भाई, नौकरी करना है। तो अपने पिता के वचनों का भी ध्यान दें। पिता नौकरी नहीं लेंगे, लेकिन पिता ने जीवन दिया है। अगर पिता से संबंध मधुर रहेंगे तो सूर्य नारायण आपके अच्छे रहेंगे, कोई कुछ आपका टेढ़ा नहीं कर पाएगा। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। यहाँ पे एक और चीज़ बनेगा, सूर्य और शनि आपस में समसप्तक दृष्टि रखेंगे। सूर्य और शनि समसप्तक दृष्टि रखेंगे। तो सूर्य नारायण और शनिदेव जब साथ में हो तब भी परेशानी होती है, और सूर्य शनि आपस में साथ में दृष्टि रखें तब भी परेशानी होती है। ब्लड प्रेशर थोड़ा सा लो होगा आपका, यहाँ पे ब्लड प्रेशर लो होता हुआ दिखाई दे रहा है। घर में बेवजह किचकिच होगी तो अपने आप को साइड में हटा लीजिएगा, ठीक है ना। पिताजी अगर कुछ कहते हैं, जब भी सूर्यदेव और शनि की स्थिति बने तो पिता से संबंधों में परेशानी आती है और जीवन साथी से भी संबंधों में किचकिच होती है। तो एक ही उपाय है, जाने दीजिए, बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे।